हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? आई होप कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन सी के क्वेश्चन नंबर 23 के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें TELEGRAM पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से TELEGRAM पे भी ज्वाइन कर लोगे, link is in the description. क्या है क्वेश्चन नंबर 23 का ए पार्ट देखते हैं। Can we construct an electrochemical cell? क्या हम एक electrochemical cell को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं with two half cell, with two half cell, याद रखियो कंपोज्ड ऑफ, जिसमें एक लगा हुआ है क्या ZnSO4 solution है और दूसरे में जिंक इलेक्ट्रोड है। एक ZnSO4 है और दूसरे वाले में जिंक इलेक्ट्रोड रखा हुआ है। तो क्या हम एक electrochemical cell जो है उसे कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं? तो क्या होता है इलेक्ट्रोकेमिकल, electrochemical cell में आपने देख रखा है कि electrochemical cell का फॉर्मेशन तभी होता है जब दोनों के अंदर इलेक्ट्रॉड पोटेंशियल का डिफरेंस देखने को मिलता है, क्योंकि यहां पर एक में ZnSO4 solution है और दूसरे में जिंक इलेक्ट्रोड है। तो अगर उन दोनों के बीच में, अगर उन दोनों के बीच में अगर हमें डिफरेंस देखने को मिला सेल पोटेंशियल का, तो बिल्कुल हम लोग कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर नहीं कर सकते हैं। बट क्या है, कैन वी कंस्ट्रक्ट, तो बिल्कुल कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? जब, अ, इलेक्ट्रॉड पोटेंशियल, जब सेल पोटेंशियल जो होगा वो डिफरेंट हमें देखने को मिलेगा। तो इसका आंसर लिख देंगे यस। क्या लिख देंगे? यस, है ना। हाँ, हम लोग ऐसा बिल्कुल ड्रॉ कर सकते हैं। कब ड्रॉ कर सकते हैं? व्हेन, व्हेन, व्हेन क्या electrode potential, when, when electrode potential is, when electrode potential will be, when electrode potential will be different. क्या लिख देंगे? Will be different, will be different, है ना। जब हमें क्या देखने को मिलेगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होगा वो डिफरेंट देखने को मिलेगा, तब उस केस में हम लोग बिल्कुल electrochemical cell जो है उसे कंस्ट्रक्ट जो है वो कर सकते हैं। बी पार्ट में आ जाओ। बी पार्ट में क्या दिया हुआ है? कैलकुलेट द, अच्छा ये कोलराउच लॉ वाला है, है ना, ये कोलराउच लॉ वाला क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। आ जाओ बना देते हैं। Cl माइनस आयन का, है ना, कंडक्टिविटी, हमें मोलर कंडक्टिविटी जो है उसे फाइंड आउट करना है। तो यहां पर आपको दिया है मोलर कंडक्टिविटी किसका, इसका दिया हुआ है, lambda M G two plus भी आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो Cl माइनस का आपको निकालना है। यहाँ देखो, अगर तुम कुछ गलती अगर इस क्वेश्चन में कर दोगे ना, हालांकि गलती करने वाला तो क्वेश्चन नहीं है, एकदम तुरंत से फटाफट से बना देने वाला क्वेश्चन है, बट तुम गलती करोगे तो कहाँ करोगे मैं आपको ये भी बता दूंगा। जैसे अगर आप देखो तो ये आपको दिया हुआ है, है ना, ये आपको दिया हुआ है M G C L two का, ठीक है। इसको अगर आप कन्वर्ट करो तो किस किस फॉर्म में कन्वर्ट कर दोगे, एक आ जाएगा लेमडा नॉट एम, है ना, किसका, that is M G two plus, M G two plus, है ना। एम जी देखो, M G C L two किसमें ब्रेक करता है, तो M G C L break करेगा sir M G two plus में, एम जी टू प्लस में और सी एल माइनस में, ऐसा नहीं टू सी एल माइनस में, क्योंकि कितना है क्लोरीन, दो क्लोरीन है, तो टू सी एल माइनस बनाएगा तब तो बैलेंस्ड भी होगा। तो उस बेसिस पे क्या आएगा, plus twice of, twice of lambda naught M, lambda naught M C L minus. ये अगर तुमने ट्वाइस नहीं लगाया क्वेश्चन खत्म हो गया आपका, है ना। आप बना दोगे सही बट आंसर आ जाएगा गलत, है ना। आप बना रहे हो सही बट क्योंकि दो आपने नहीं लिखा तो उस बेसिस पे ये जो होगा वो हमारा गलत देखने को मिलेगा। अब इसका वैल्यू आपको दिया है, कितना दिया हुआ है, दैट इज 258.6, है ना, 258.6। यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन करना था, मैंने क्या ही कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर होगा इक्वल्स टू का साइन, इज इक्वल्स टू। अब एम जी है ना, ये भी हमें दिया है कितना, 106 हमें दिया हुआ है, और plus plus twice of, twice of lambda naught M, ये हमें फाइंड आउट करना है किसका, सी एल माइनस का। यहाँ पर अगर माइनस में ले जाओ तो कितना आ जाएगा, 258.6 माइनस का 106 is equals to twice of, twice of lambda, lambda naught M C L minus. इसका सिंपल फॉर्म में हमें फाइंड आउट करना है इसका, ठीक है। अच्छी बात है। माइनस कर दोगे कितना आ जाएगा, माइनस करने पे कितना आ जाएगा, तो माइनस करने पे ये आ जाएगा लगभग 152.6, लगभग में नहीं मतलब इतना ही आएगा, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई में था, इधर आया तो डिवाइड में हो गया, है ना। ये 2 जो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई में देखने को मिल रहा था ये इधर डिवाइड में आ गया, और ये किसका वैल्यू हो गया, ये हो गया lambda naught M C L minus का, जो कि आपको फाइंड आउट करना था, जो कि आपको क्या करना था, फाइंड आउट करना था। इसको थोड़ा नीचे कर दूं, हम्म, चलो ठीक है। अब तो डिवाइड कर ही सकते हो तुम, है ना, डिवाइड कर सकते हो। डिवाइड करने के बाद ये आपको कितना देखने को मिलेगा, दैट इज 76.3, इतना आपको देखने को मिलेगा। यूनिट क्या हो जाएगा इसका, तो यूनिट हो जाएगा siemens metre square per mole, siemens metre square per mole. इतना क्या देखने को मिलेगा, वही आपको देखने को मिलेगा जो पूछा गया था, लैम्डा नॉट एम किसका, सी एल माइनस का, सी एल माइनस का, ठीक है। तो इस टाइप से इसका जो है वो सिंपल फॉर्म में हम आंसर जो है लिख सकते हैं। आई होप कि ये पार्ट भी आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका भी जो है सॉल्यूशन किया है, ठीक है। सी पार्ट में चले, सी पार्ट में चले, आ जाओ सी पार्ट में चलते हैं। सी पार्ट क्या दिया हुआ है, the cell constant of conductivity cell is इतना। देखो सेल कांस्टेंट हमें दिया हुआ है, सेल कांस्टेंट यानी कि किसको बोलते हो, जी स्टार को बोलते हो। किसको बोलते हो, जी स्टार को बोलते हो। तो चलो जी स्टार लिख दे, जी स्टार जी स्टार का वैल्यू आपको दिया है। जी स्टार को ही हम लोग क्या लिखते हैं, एल बाई ए लिखते हैं। बोलो याद है ना, याद है ना भाई, electrochemical cell पढ़ रखा है ना। तो जी स्टार को ही एल बाई एल बोलते हैं, एल बाई ए, और इसका वैल्यू कितना दिया है, that is ये दिया है zero point zero point one four six पर सेंटीमीटर, है ना, वन फोर सिक्स है ना, वन फोर सिक्स पर सेंटीमीटर, पर सेंटीमीटर, ठीक है। फिर है what is the conductivity, conductivity find out करना है, मतलब कप्पा फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है तुम लोगों को, कप्पा फाइंड आउट करना है कि क्या होगा ऑफ इतना zero point zero one M है ना, zero point zero one M यानी कि कॉन्सेंट्रेशन आपको गिवन है कितना है, zero point zero one M है ना, इतना आपको गिवन है। सॉल्यूशन ऑफ electrolyte एट इतना, टेम्परेचर छोड़ दो, टेम्परेचर का कोई यूज नहीं होता। If the resistance of the cell R आपको गिवन है, रेसिस्टेंस आपको कितना दिया है, that is thousand ohm, thousand ohm, ठीक है। मैं फॉर्मूला निकाल कर बता देता हूं कि क्या होगा, आप बस एक फॉर्मूला याद रखो, बाकी सारा का सारा क्वेश्चन आपसे खुद ब खुद बन जाएगा। देखो क्या होता है, आर इक्वल्स टू फॉर्मूला आपने टेंथ में भी पढ़ रखा होगा, क्या होता है, रो एल बाई ए होता है, rho L by A, R R equals to rho, rho को आप लिख सकते हो, है ना, रेजिस्टिविटी को लिख सकते हो one by conductivity, one by conductivity, कुछ इस टाइप से, है ना, कुछ इस टाइप से। और L by A, L by A को आप लिख सकते हो क्या, जी स्टार, बोलो लिख सकते हो, देखो ऊपर में जी स्टार लिखा हुआ है गिवन में, हाँ है ना। अब आपको निकालना क्या है, कप्पा निकालना है ना, कप्पा निकालना था कंडक्टिविटी ना, व्हाट इज द conductivity, हाँ तो कप्पा का वैल्यू आपको निकालना है। आ जाओ कप्पा का वैल्यू निकालते हैं, इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, इज इक्वल्स टू हो जाएगा G star, G star by G star by R, G star by R. G star का वैल्यू बताओ कितना है, ये है zero point zero point one four six divided by R, R कितना है, दैट इज आर है हमारा थाउजेंड ओम, कितना है थाउजेंड ओम देखने को मिल रहा है, क्या ही बात कर रहे हो यार, थाउजेंड ओम है, थाउजेंड ओम है, ठीक है। तो ये तीन ऊपर चला जाएगा तो माइनस में माइनस चार, और इसको हम लोग लिखना चाहें तो इसका हम लोग वैल्यू लिख सकते हैं that is one point four six, क्या लिख सकते हैं one point four six into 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 ten to the power into ten, नीचे ही लिख देता हूँ मैं, नीचे ही लिख देता हूँ, ठीक है, इधर पहुंचेगा नहीं कि पहुंचेगा क्या पता। तो ये हो जाएगा 1.46। अगर 1.46 इसे लिखो ऊपर वाले को, अगर 1.46 आप लिखते हो तो कितना हो जाता है ten to the power minus two, और तीन ऊपर से भी गया तो इंटू कितना ten to the power minus five into ten to the power क्या माइनस फाइव, क्योंकि थाउजेंड का तीन ऊपर गया तो माइनस दो और माइनस तीन कितना हो गया पांच हो गया। समझ गया ना बात को, ठीक है। तो आई होप कि ये पार्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। इसका यूनिट छूट गया क्या, इसका यूनिट आपको क्या देखने को मिलेगा, इसका यूनिट आपको मिलेगा डैट इज सीमेंस, है ना, इसका यूनिट क्या मिलेगा that is siemens पर सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना, सीमेंस नहीं सीमेंस पर सेंटीमीटर, है ना, सीमेंस पर सेंटीमीटर आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है, देन आई होप कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। ठीक है, यहाँ पर कुछ गलती है क्या, यहाँ पर कुछ गलती है क्या, पॉइंट को एक डिजिट से, अच्छा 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 माइनस वन होगा, एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ थोड़ा गलती कर दिया मैंने, यहाँ पर थोड़ा सा गलती कर दिया। ठीक है, यहाँ देखो पॉइंट को एक डिजिट लेफ्ट शिफ्ट कर रहा हूँ तो माइनस वन आएगा ना, माइनस वन आएगा, और तीन ऊपर गया तो माइनस फाइव नहीं होगा, माइनस फोर होगा। कितना होगा बता दो, बता दो कितना होना चाहिए, माइनस फोर होना चाहिए, माइनस फोर होना चाहिए। ठीक है, देन आई होप कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 24 के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।